नमस्ते आप देख रहे हैं इंसाइड स्पोर्ट और मैं हूँ आपके साथ शिवेंद्र IPL 2022 के दूसरे क्वालिफायर मैच में आज राजस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलेंजस बेंगलोर की टीमें आमने सामने होंगी ये मैच दोनों ही टीमों के लिए करो या मरो वाला है इस मुकाबले की विजयता फाइनल में पहुचेगी जहां उसका मुकाबला हार्दिक पंडिया की अगुवाई वाली गुजरात से होगा फाब डुपलेसी और संजु सैमसन के कप्तानी वाली टीमें फाइनल में इंट्री के लिए जी जान लगाने को तयार हैं ऐसे में दोनों टीमों के बीच शुक्रवार को खेले जाने वाले मुकाबले के बेहत रोचक होने की उमीद है आज होने वाले महा मुकाबले के लिए कैसी है दोनों टीमों की तयारी और किस टीम का पढ़ड़ा है भारी आईए बताते हैं इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं रॉयल चलेंजर्स बेंगलूर की इस मुकाबले में RCB की टीम एलिमिनेटर में लखनू सुपर जायंट स्कौधा रन से हरा कर पहुची है जाहिर सी बात है टीम के होसले बुलंद होंगे लेकिन सलामी बल्लेबाद जी अब भी टीम की सबसे बड़ी चिंता है विराट कोली और फाब डुपले सी इस मैच में अपना बेस्ट देने की कोशिश करेंगे RCB के लिए पिछले मैच में रज़त पाटिदार ने अपनी करियर की सबसे बहतरीन पारी खेली थी 28 साल के रज़त पाटिदार ने 54 गेदों में 112 रन बनाये थे अपनी शांदार पारी के दम पर रज़त पाटिदार ने RCB को एलिमिनेटर की बदकिस्मती से बाहर निकाला था इस मैच में भी सब की निगाहे एक बार फिर से रज़त पर रहेंगी टीम के लिए नीचे के करम में दिनेश कार्तिक ने हिटर की अपनी भूई का बखो भी निभाई है अगर RCB की गेंदबाजी की बात करें तो हर्शल पटेल और जोश हेजल वुड ने ज़्यादा तर मैचों में शांदार काम किया है मुहमत सिराज की LSG के खिलाफ मैच में अच्छी गेंदबाजी ने इसे और भी प्रभाविक गेंदबाजी यूनिट बना दिया है टीम को वनिंदू हसरंगा से एक बार फिर जादूई प्रदर्शन की उम्मीद होगी चलिए अब आपको बताते हैं RCB की संभावित प्लेइंग 11 के बारे में आज के मैच के लिए फाब डूपलेसी कुछ ऐसी टीम चुन सकते हैं अब बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की संजू सैम्सन की अगुआई वाली राजस्थान को अपने पिछले मैच में गुजरात के खिलाफ हार मिली थी पूरे टूर्णामेंट के दोरान शांदार प्रदर्शन कर ले वाली राजस्थान इस मैच में जीत हासिल करने के लिए अपना जी जान लगाने को तयार है अब तक लीग में सबसे जादा रन बनाने वाले जोस बटलर ने पहले क्वालिफायर में 56 गेदो में 89 रन बनाये थे इस पारी से बटलर ने साबित कर दिया कि वो बड़े मैचों के खिलारी हैं दूसरी तरफ यजुएंदर चहल 26 विकेट जटक कर अब तक परपल कैप पर कपजा बनाये हुए हैं इस मैच में चहल और हसरंगा के बीच कड़ी टककर देखने को मिल सकती है कप्तान सैमसन ने नमबर 3 और 4 पर बल्ले बाजी करते हुए अच्छी शुरुआत की है लेकिन उन्हें अपने 30 और 40 रनों की पारी को बड़े स्कोर में बदलना होगा पिछले मैच में टीम की गेंदबाजी फेल रही थी और अब देखना होगा कि अश्विन, ट्रेंट बोल्ट, यजुएंदर चहल, ओबे मैकोई और प्रशिद्ध कृष्णा RCB के खिलाप कैसे वापसी करते हैं इस मैच के लिए राजस्थान रोयल्स की प्लेइंग 11 कुछ ऐसी हो सकती है हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा? कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताइएगा साथ ही खेल की और ज्यादा खबरों के लिए हमारी वेबसाइट Inside the Sport को जरूर फॉलो करें हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन जरूर दबादें झाल